देखिए शुरुआत करते हैं आज के अगले टॉपिक यानी कि आपका वर्गीकरण का, जो अगले टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनकी शुरुआत करने वाले हैं। ठीक है, तो आपका ये वर्गीकरण का अभी चल रहा है। ठीक है, वर्गीकरण आज आपका ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, तो ये टॉपिक आज यहाँ पर आपका ख़त्म हो जाएगा। तीसरा मतलब आपका तीसरा टॉपिक फिर हम आगे चालू करेंगे। ठीक है, तो ये दूसरा टॉपिक है वर्गीकरण का, अभी जो आपके इसके तीसरे टाइप के क्वेश्चन बचे हुए हैं। ठीक है, तो आपका चाहे जेएसएससी का एग्जाम हो या आपका कोई स्टेट एग्जाम हो, ठीक है, तो सभी में आपके लिए काम आने वाला सब्जेक्ट का ये आपका टॉपिक है। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। इससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा लीजिए। चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। देखिए पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, पहला क्वेश्चन कह रहा है सत्ताईस पैंतीस अट्ठारह नौ में, देखिए इसमें बताना है हमें विषम संख्या या संख्या युग्म को चुनिए, मतलब इसमें हमें विकल्पों में से विषम संख्या या संख्या युग्म को चुनना है। ठीक है, कौन सा इसमें सबसे अलग है। ठीक है, तो यहाँ पर हम देखते हैं, देखिए मैंने बताया आपको सत्ताईस पैंतीस अट्ठारह नौ, इसमें क्या अलग है। देखिए अगर यहाँ पर हम एक कॉमन चीज़ देखें तो यहाँ पर देखते हैं हम आपका सत्ताईस सत्ताईस पैंतीस अट्ठारह नौ, इन संख्याओं में आपका देखिए अगर यहाँ पर आप कॉमन देखेंगे तो नौ भी आपका सत्ताईस से कट जाएगा, सत्ताईस भी आपका नौ से कट जाएगा और आपका अठारह भी नौ से कट जाएगा और नौ आपका नौ से कट जाएगा। ठीक है, लेकिन आपका पैंतीस जो है ये नौ से नहीं कटेगा। ठीक है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा इसमें, पैंतीस आपका आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका बी इसका हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि बाकी सब नौ से विभाज्य हो रहे हैं। ठीक है, नौ के गुणक है लेकिन जो पैंतीस है वो उसका गुणक नहीं है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बयासी पैंतालीस अट्ठाईस चवालीस में इसमें बताना है हमें। देखिए यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर हम देखते हैं, देखिए अगर आप देखते हैं, देखिए बयासी, ठीक है, पैंतालीस अट्ठाईस चवालीस, देखिए इसमें देखना है। अगर हम देखते हैं, देखिए अगर इसमें हम चवालीस भी हमारा कट जाएगा, अट्ठाईस भी और पैंतालीस नहीं, बयासी। देखिए यहाँ पर पैंतालीस को अगर हम छोड़ दें तो पैंतालीस के अतिरिक्त आपके सभी क्या हैं, आपकी सम संख्याएं हैं। ठीक है, जबकि पैंतालीस हमारी क्या है, विषम संख्या है। ठीक है, पैंतालीस क्या है हमारी विषम संख्या है, पैंतालीस बाकी सम संख्या है। ठीक है, बाकी क्या आपकी सम संख्या है। ठीक है, तो आपको ये ध्यान रखें, इसका आंसर क्या हो जाएगा, पैंतालीस हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि आपके चवालीस भी कट जाएगी, पूरी और अट्ठाईस भी कट जाएगी और बयासी पूरी कट जाएगी, ठीक है। तो ये सम है, बाकी बाकी सम है और पैंतालीस आपकी विषम संख्या है, ठीक है। तो इस आधार पर ये आंसर इसका पैंतालीस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें बताना है, यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर देखिए आपका दिया हुआ है, अगर मैं इसकी बात करूं तैंतालीस, बाईस, तेरह, इकतालीस, इसमें कौन सा अलग होगा। देखिए यहाँ पर अगर हम देखते हैं तैंतालीस, बाईस, तेरह, इकतालीस, देखिए इसमें अगर मैं देखूं तो यहाँ पर देखिए अगर आप यहाँ पर इकतालीस को देखते हैं, तेरह को देखते हैं, बाईस को देखते हैं, तैंतालीस को देखते हैं, देखिए यहाँ पर जो आपकी बाईस संख्या है वो क्या है आपकी यहाँ पर केवल सम संख्या है। बाईस क्या है यहाँ पर आपकी सम संख्या है, बाईस आपकी सम संख्या है, बाकी आपकी यहाँ पर इकतालीस, तेरह, तैंतालीस आपकी विषम संख्या है, ठीक है। क्या है, विषम संख्या है, ठीक है। तो बाईस इसमें सबसे अलग हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा आपका बी, इसमें आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर आपका बाईस इसका हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर देखना है, देखिए यहाँ पर हम देखते हैं इकसठ, इक्यावन, सत्तानवे, नवासी। देखिए यहाँ पर इसमें बताना है हमें कौन सा सबसे अलग है। देखिए यहाँ पर अगर आप देखते हैं, देखिए इक्यावन को अगर हम छोड़ दें, इक्यावन के अतिरिक्त बाकी सब क्या है आपकी विषम संख्या है, ठीक है। इक्यावन के अतिरिक्त क्या है यहाँ पर आपकी सब विषम संख्या है, ठीक है। इक्यावन आपकी, इक्यावन के अतिरिक्त क्या है आपकी सब विषम संख्या है, ठीक है। इक्यावन को छोड़ दे तो बाकी सब यहाँ पर क्या है आपकी विषम संख्या है, ठीक है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, इसका आंसर बी हो जाएगा इक्यावन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए जितने भी क्वेश्चन है सारे किसी ना किसी परीक्षाओं में पूछे गए क्वेश्चन हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है अठहत्तर, इक्यानवे, चौरासी, छब्बीस, इनमें कौन सा अलग है, ठीक है। तो हमें ये बताना है। देखिए यहाँ पर अगर हम देखें तो अठहत्तर, इक्यानवे, चौरासी, छब्बीस में कौन सा अलग है, ठीक है। देखिए अगर मैं कहूँ यहाँ पर देखिए तो ये पहले हम देखते हैं विषम संख्या सम है तो सारी सम है। देखिए यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो ये आपकी संख्या तेरह छंगट तेरह, देखिए ये भी आपकी तेरह से कट जाएगी और आपकी तेरह सत्ते इक्यावन ये भी आपके तेरह से कट जाएगी, ठीक है, और आपकी छब्बीस भी तेरह से कट जाएगी, लेकिन आपकी सी संख्या तेरह से नहीं कटेगी, ठीक है। तो चौरासी, इसलिए यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा आपका सी हो जाएगा, क्योंकि चौरासी तेरह से विभाजित नहीं है, ठीक है। बाकी सब संख्या आपकी तेरह से विभाजित हो रही है, ठीक है, चौरासी तेरह से विभाजित नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर इसके अनुसार आपका आंसर क्या हो जाएगा, चौरासी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अड़तालीस छियानवे उनसठ बारह, इनमें बताना है हमें ये किस प्रकार इसमें कौन सी संख्या अलग है। देखिए यहाँ पर अगर हम देखते हैं इसमें कौन सी संख्या अलग है। देखिए अगर मैं इसकी बात करूँ तो यहाँ पे क्या है, देखिए आपकी अड़तालीस कितने से कट जाएगी, बारह चौक अड़तालीस बारह से कट जाएगी, छियानवे भी आपकी बारह से कट जाएगी, लेकिन उनसठ आपकी बारह से नहीं कटेगी और बारह बारह से आपकी कट जाएगी, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसके अनुसार आपका उनसठ इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आंसर आपका सी हो जाएगा उनसठ, क्योंकि बाकी उनसठ आपकी बारह से नहीं कटेगी, ठीक है, नहीं कटेगी, बाकी आपकी सब बारह से कट जाएंगी, ठीक है। तो आपको ये ध्यान करना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पर इक्यासी दस इक्यासी दस इक्यानवे सौ ग्यारह नवासी बारह चौंतीस, ठीक है। तो यहाँ पर हमें बताना है, देखिए अगर इसको आप देखते हैं यहाँ पर तो इसमें कौन सी संख्या अलग है। देखिए यहाँ पर इसको देखा जाए तो इसमें कौन सी संख्या अलग है। देखिए इसमें अगर हम एक तरीके से इसको देखते हैं, देखिए रीजनिंग का क्या रूल कहता है कि इसमें आपके जोड़ गुणा भाव भाग सभी के आधार पर आपको इसे हल करना होता है। देखिए यहाँ पर अगर मैं देखता हूँ तो ग्यारह आठ एक एक, देखिए इनको अगर हम जोड़ दें आठ प्लस एक प्लस एक प्लस जीरो कितना हो रहा है आपका दस हो रहा है, ठीक है। इसका योग कितना हो रहा है, दस हो रहा है, ठीक है।
और ऐसे ही इसको जोड़ते हैं, नौ प्लस वन प्लस जीरो का मान तो जीरो रहेगा, तो इसका भी दस हो रहा है, ठीक है। ऐसे ही इसको जोड़ते हैं यहाँ पर एक प्लस एक प्लस आठ प्लस नौ, तो इसका मान कितना हो रहा है देखिए दस, और इसका मान कितना हो रहा है आपका दस नहीं होगा, क्योंकि आठ और नौ कितने हो गए सत्रह और एक अट्ठारह एक उन्नीस, ठीक है, इसका उन्नीस हो रहा है। और इसी प्रकार इसे जोड़ते हैं दो और एक तीन पाँच सात तीन दस, ठीक है, तो ये भी दस हो रहा है। तो यहाँ पर देखते हैं हम सी में क्या है आपका, इसका मान पूरा दस नहीं हो रहा है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका सी हो जाएगा, क्योंकि बाकी सबका मान कितना है दस है, लेकिन इसका मान दस नहीं है, ठीक है। बाकी सबका मान कितना है, जोड़ का मान दस है, ठीक है। तो इसके अनुसार आपका आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, देखिए इसकी पी डी एफ मैं नीचे डाल दूंगा, उसको बाद में आप डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, वो पूछ रहा है पाँच सौ बारह छः सौ पच्चीस बारह छियानवे दो चौबीस जीरो वन। देखिए यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो पाँच सौ बारह क्या है आपकी एक घन संख्या है, ठीक है। पाँच सौ ग्यारह क्या, पाँच सौ बारह क्या है आपकी आठ का घन है। पाँच सौ ग्यारह क्या होता है आपका आठ का घन होता है, ठीक है, आठ का घन होता है ये। जबकि अगर मैं बात करूं देखिए छः सौ पच्चीस पच्चीस का वर्ग हो गया, छत्तीस आपका बारह सौ छत्तीस का वर्ग हो गया, और ये उनचास का वर्ग हो गया। देखिए बाकी सब आपकी वर्ग है, लेकिन पाँच सौ बारह क्या है आपकी यहाँ पर घन है, ठीक है। पाँच सौ बारह आपका घन है, बाकी संख्याएं वर्ग हैं, ठीक है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, क्योंकि बाकी संख्याएं क्या हैं इसमें, अगर हम पाँच सौ बारह को छोड़ दें तो पाँच सौ बारह आपका आठ का घन है, बाकी संख्याएं क्या हैं, वर्ग संख्या हैं, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, इसके अनुसार ए आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सोलह सौ पच्चीस छत्तीस उनचास चौंसठ इक्यासी पचास पच्चीस। देखिए यहाँ पर अगर हम देखते हैं इसको तो इसका इसके अनुसार आपका आंसर क्या होगा। देखिए यहाँ पर सोलह पच्चीस, देखिए यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो सोलह काय का वर्ग होता है आपका, चार का वर्ग होता है, ठीक है, और पच्चीस आपका यहाँ पर पाँच का वर्ग है, ठीक है, चार का वर्ग और पाँच का वर्ग। उसी प्रकार यहाँ पर देखिए छत्तीस की बात करूँ तो छत्तीस आपका देखिए काय का वर्ग है तो छः का वर्ग है, ठीक है, छः का वर्ग छत्तीस और ये आपका सात का वर्ग उनचास, ठीक है। अब उसी प्रकार यहाँ पर देखते हैं तो ये चौंसठ आपका आठ का वर्ग और इक्यासी आपका नौ का वर्ग, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आपका पचास क्या है, पचास काय का वर्ग होता है, काय का नहीं, क्योंकि यहाँ पर क्या दिया है पच्चीस गुणा दो, ठीक है, और उसी प्रकार यहाँ पर पाँच का ये वर्ग दिया है। देखिए यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो इस तरह से तो आपका क्या हो जाएगा, पाँच, ये वाला ऑप्शन आपका सबसे अलग हो जाएगा, क्योंकि सभी संख्याओं में क्या है, अगली मतलब वर्ग तो है लेकिन अगली संख्या का, लेकिन यहाँ पर जो है इसमें गुणा करी गई है, ठीक है, तो ये संख्या सबसे बिल्कुल अलग है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, डी हो जाएगा, क्योंकि ये सबसे अलग है, ठीक है। बाकी में क्या है, वर्ग है आठ, ठीक है, तो आप देख रहे होंगे बाकी में सबका वर्ग आ रहा है, लेकिन इस संख्या में गुणा करके लास्ट में वर्ग किया है, ठीक है, तो इसलिए संख्या सबसे अलग हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है तीन सौ बयासी, दो सौ तिरपन, छः सौ इकहत्तर, तीन सौ पिचासी में कौन सा अलग है। देखिए यहाँ पर अगर हम देखें तो इसमें कौन सी संख्या अलग है। देखिए अगर मैं बात करूँ यहाँ पर तीन सौ बयासी, दो सौ तिरपन, ये भी ग्यारह से विभाजित हो जाएगी, ग्यारह से कट जाएगी, ये भी आपकी ग्यारह से कट जाएगी और ये भी आपकी ग्यारह से कट जाएगी। देखिए बाकी संख्या आपकी ग्यारह से विभाजित हो जाएंगी, लेकिन आपकी तीन सौ बयासी ग्यारह से विभाजित नहीं होगी, ठीक है, क्योंकि ग्यारह से विभाजित नहीं होगी, बाकी संख्या क्या है आपकी ग्यारह से विभाजित हो जाएंगी, ठीक है। तो इसके अनुसार आपका आंसर क्या हो जाएगा, ए आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है। तीन सौ बयासी आपकी ग्यारह से विभाजित नहीं होगी, ठीक है, बाकी सब संख्याएं क्या आपकी ग्यारह से विभाजित हो जाएंगी, ठीक है। तो इसके अनुसार आपका आंसर तीन सौ बयासी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए यहाँ पर पूछ रहा है nine six eight seven seven eight six nine nine four eight six nine eight seven six, इसमें बताना हमें कौन सा अलग है। देखिए यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो मैंने बताया था आपको जोड़ गुणा भाग आपको सब करके देखना होता है। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं, देखिए nine eight six eight seven, ठीक है, नाइन और छः आपके पंद्रह, पंद्रह और आठ तेईस, तेईस सात तीस, ठीक है। तो इसका योग कितना हो गया आपका, तीस हो रहा है। देखिए यहाँ पर इसका योग मैं देखूँ आपका तो कितना हो जाएगा योग, इनका योग करें पहले, ठीक है, तो तीस हो रहा है। उसी प्रकार सात और आठ पंद्रह, पंद्रह छः इक्कीस नौ तीस, ठीक है, यहाँ पर भी आपका इसका योग तीस हो रहा है। और इसका योग करते हैं नौ चार तेरह, तेरह और आठ इक्कीस, आठ छः चौदह, चौदह चार अट्ठारह, अट्ठारह नौ आपके हो जाएंगे सत्ताईस, ठीक है। तो सत्ताईस हो रहा है इसका योग, और इसका योग भी आपका आठ नौ आठ सौ सत्रह और सात चौबीस, चौबीस तीस, ठीक है, तीस। देखिए यहाँ पर सबका योग कितना हो रहा है, अगर हम ऑप्शन नंबर सी को छोड़ दें तो सबका योग कितना है, तीस है, सब संख्याओं में तीस है सब विकल्प में, लेकिन आपका इस संख्या में चौरानवे छियासी संख्या में इसका योग कितना है, सत्ताईस है, ठीक है। तो इसके अनुसार क्या होगा आपका ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, जबकि सबका योग कितना है, तीस है, केवल इस संख्या का योग कितना है, सत्ताईस है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सी हो जाएगा, ठीक है। तो इस आधार पर यह क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है two four zero two seven two three six three zero four two one zero, इसमें कौन सा अलग है। देखिए यहाँ पर हम देखते हैं इसमें कौन सा अलग है। अगर इसकी बात करें, देखिए अगर यहाँ पर दो सौ चालीस को देखते हैं तो चार चौक सोलह, चार छः चौबीस, ठीक है, तो ये चार से विभाजित हो रही है, चार चौक सोलह, चार पच्चीस, तो ये भी आपकी चार से विभाज्य हो जाएगी पूरी, तीन सौ चार, तो ये भी चार से हो जाएगी। लेकिन आपकी दो चार चौक सौ चार सौ तीन चार, लेकिन आपकी जो संख्या है ये चार से विभाजित नहीं होगी, ठीक है, ये चार से विभाजित आपकी नहीं होगी, ठीक है। अगर इसको हम विभाजित करते हैं तो आपकी ये काय से हो सकती है, तीन से विभाजित हो सकती है, ठीक है, काय से हो सकती है, तीन से विभाजित हो सकती है, लेकिन चार से विभाजित नहीं होगी। बाकी संख्या क्या है आपकी, चार से विभाजित हो रही हैं, तो इसके अनुसार आपका आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, क्योंकि ये चार से विभाजित नहीं है, ठीक है। बाकी संख्या क्या है आपकी, एक ही संख्या से विभाजित है, ठीक है। सारी संख्या कितने से विभाजित है, चार से विभाजित है, ठीक है, तो लेकिन ये आपकी तीन से विभाजित है और सबसे अलग यही होगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन बहत्तर एट छप्पन ग्यारह एक सौ पंद्रह दस नब्बे। देखिए यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो ये किस आधार पर इसमें बताना है हमें कौन सा अलग है इसमें। देखिए यहाँ पर अगर हम देखते हैं, देखिए अगर आपकी जो संख्या दी हुई है नौ दिया हुआ है यहाँ पर, और नौ के बाद बहत्तर आठ छप्पन ग्यारह एक सौ पंद्रह दस नब्बे। देखिए यहाँ पर जो दिया हुआ है अगर हम इसे ऐसे करें, देखिए जितनी संख्या दी हुई है कितनी दी हुई है नौ, और इसमें से एक कम करके गुणा कर दें, ठीक है, तो कितना आएगा आपका बहत्तर। ठीक है, कितना आएगा बहत्तर। उसी प्रकार यहाँ पर आठ दिया हुआ है, इसमें से एक करके एक कम करें और इसमें गुणा कर दें, यानी कि सात अट्ठे छप्पन। ठीक है, तो एक कम किया हुआ है। उसी प्रकार अगर हम यहाँ पे देखते हैं, देखिए उसी प्रकार यहाँ पे हम इसको देखते हैं, ग्यारह माइनस एक कम करेंगे तो ग्यारह ढाई एक सौ दस होना चाहिए था। ठीक है, तो एक सौ पंद्रह दिया हुआ है यहाँ पर। अगले में देख लेते हैं, दस दिया हुआ है तो दस माइनस नौ को एक करेंगे तो नौ गुणा नौ बराबर नौ ढाई नब्बे। ठीक है, तो बाकी में सब में क्या, देखिए जो संख्या दी हुई है आपकी, जो बाईं संख्या में क्या है, हमने एक संख्या कम करके दाईं ओर की संख्या प्राप्त होती है। ठीक है, बाईं की संख्या में से एक कम कर कर हमें दाईं संख्या प्राप्त होती है, लेकिन आपका सी ऑप्शन में ऐसा नहीं है। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, सी आंसर इसका हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो होना चाहिए था दस में से अगर एक कम करें, ग्यारह में से एक दस, ग्यारह गुणा आपका दस आना चाहिए था, यानी कि एक सौ दस आना चाहिए था। ठीक है, कितना आना चाहिए था, एक सौ दस आना चाहिए था, जबकि यहाँ पर एक सौ पंद्रह दिया हुआ है। ठीक है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका इसके अनुसार सी आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर एक सौ दस आना चाहिए था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछ रहा है वो, यहाँ पर बताना है बारह एक सौ तेईस छः, ठीक है, ये भी उसी तरह है, तीन सौ पैंतालीस कॉमा तेरह दो सौ चौंतीस आपका बीच में नौ, ठीक है, उसके बाद चार सौ छप्पन पंद्रह। यहाँ पर अगर हम देखते हैं, देखिए इसमें क्या है, अगर यहाँ पर हम देखते हैं, देखिए इन संख्याओं का योग करें तो कितना आएगा, दो एक तीन और एक छः, ठीक है। देखिए बाईं बाईं संख्या के अंकों का योग क्या है आपकी दाईं संख्या है, ठीक है। तो यहाँ पर छः आ रहा है। अब यहाँ पर जोड़ते हैं, देखिए चार और तीन सात पाँच तेरह, ठीक है। देखिए यहाँ पर कितना होना चाहिए आपका, तेरह दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर तीन और चार सात और पाँच आपका बारह हो रहा है, ठीक है, जबकि यहाँ पर तेरह दिया हुआ है। आगे संख्या देखते हैं, दो तीन चार, तो यहाँ पर भी आपका नौ हो जाएगा, सही है। यहाँ पर आपका छः हो रहा है, ये भी सही है आपका, ठीक है। लेकिन यहाँ पर कितना हो रहा है, बारह हो रहा है, लेकिन यहाँ पर तेरह है। उसी प्रकार आगे देख लेते हैं, चार पाँच नौ छः पंद्रह, ठीक है, तो ये भी सही है। तो इसके अनुसार आपका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा इसका, सी हो जाएगा। तीन सौ पैंतालीस का कितना होना चाहिए था जोड़कर, यहाँ पर बारह आना चाहिए था, जबकि विकल्प में ऐसा नहीं है, ठीक है। यहाँ पर क्या दिया हुआ है, तेरह दिया है, ठीक है। चलिए तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है, यहाँ पर देखते हैं तिरपन पंद्रह। देखिए सारे क्वेश्चन आप इसी तरह से करेंगे, ठीक है, ये भी आपके हो जाएंगे, ठीक है। ये उसी तरह है जैसा ऊपर का क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसको आप स्वयं कर लीजिए। अगला क्वेश्चन मैं बता देता हूँ अगला क्वेश्चन किस प्रकार दिया हुआ है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। यहाँ पर इस क्वेश्चन को देख लेते हैं, इसे आप होमवर्क में कर लीजिए स्वयं, ठीक है। नहीं होता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं आपको इसको सॉल्व करा दूंगा, ठीक है। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है तेरह बीस अट्ठाईस किस प्रकार है, और यहाँ पर ग्यारह जो दिया हुआ है बारह दस किस प्रकार है, सात तीन सौ छत्तीस किस प्रकार है, नौ छः सौ अड़तालीस किस प्रकार है। देखिए यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो ये संख्या किस प्रकार दी हुई है। देखिए यहाँ पर अगर इसको देखें सही तरीके से, देखिए अगर तेरह अगर हम तेरह का अगर हम देखिए यहाँ पर जो दिया हुआ है अगर इसकी बात करें तो यहाँ पर क्या किया है, देखिए इन्होंने किया है, यहाँ पर जो आपका तेरह दिया है पहले इसे देख लेते। देखिए यहाँ पर इन्होंने तेरह का पहले क्या किया है, घन किया है, ठीक है। तो तेरह का घन कितना होता है, तेरह के घन की बात करें तेरह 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 में एक सौ उनहत्तर और आपका तेरह यानी कि इक्कीस सौ सत्तानवे, ठीक है, इक्कीस सौ सत्तानवे तेरह का घन होता है। अब यहाँ पर इक्कीस का तेरह का क्या किया है ना दूसरी बार में, यहाँ पर तेरह का वर्ग किया है, ठीक है। तो तेरह का वर्ग कितना होता है, तेरह तेरह हम एक सौ उनहत्तर, ठीक है।
तो तेरह का वर्ग क्या है इन्होंने द्वारा में, एक सौ उनहत्तर, ठीक है। ये इसमें से जब माइनस करेंगे आप, इन दोनों संख्या में से जब माइनस करेंगे ऊपर की संख्या में से, तो आपका कितना आएगा। देखिए यहाँ पर अगर बात करूँ इक्कीस सौ सत्तानवे से आप एक सौ उनहत्तर घटाएंगे तो आपका बचेगा कितना, बीस अट्ठाईस, ठीक है। कितना बचा आपका, बीस अट्ठाईस, ठीक है, बीस अट्ठाईस बच रहा है। तो इस अनुसार आपका पहला आपका इस अनुसार है। अब दूसरे में देखते हैं, ठीक है, दूसरा किस प्रकार है। देखिए दूसरे ऑप्शन में देखते हैं, पहले क्या करेंगे हम, ग्यारह का घन करेंगे, ठीक है। क्या करेंगे, ग्यारह का घन करेंगे, ठीक है। ग्यारह का घन करने के बाद फिर आपका यहाँ पर हम क्या करेंगे, ग्यारह का वर्ग करेंगे, ठीक है। उसमें से उसे घटा देंगे तो ये भी आपकी संख्या प्राप्त हो जाएगी। उसी प्रकार हम यहाँ पर सी ऑप्शन में देखते हैं तो पहले घन करेंगे। देखिए यहाँ पर ये संख्या तो सही है, ठीक है, आप चाहे इसको कर लें, यहाँ पर कर लेते हैं, ठीक है। देखिए पहले हम ग्यारह का अगर घन किया तो ग्यारह का घन कितना आएगा आपका, ग्यारह का घन आएगा ग्यारह घन ग्यारह एक सौ इक्कीस और आपका हो जाएगा ग्यारह तेरह सौ इकतीस, ठीक है। कितना हो जाएगा, तेरह सौ इकतीस, ठीक है। अब ग्यारह का अगर वर्ग किया जाए तो एक सौ आपका कितना आएगा, एक सौ इक्कीस, ठीक है। कितना आएगा आपका, एक सौ इक्कीस। देखिए अगर एक सौ इक्कीस में से अगर मैं बात करूं एक सौ इक्कीस में से वो सॉरी तेरह सौ इकतीस में से एक सौ इक्कीस घटाते हैं कितना बचेगा आपका, तेरह सौ इकतीस माइनस आपके एक सौ इक्कीस करेंगे तो कितना आएगा आपका, बारह सौ दस आ जाएगा, ठीक है। कितना आएगा, बारह सौ दस। तो ये भी सही है। अगर यहाँ पर हम देखते हैं, देखिए अगर हम यहाँ पर देखते हैं सात का पहले क्या करेंगे हम, घन करेंगे, ठीक है। तो दोनों ऑप्शन सही हैं, इसी आधार पर हैं। इस ऑप्शन में इसमें देखते हैं आगे, देखिए सात का क्या करेंगे, घन करेंगे, ठीक है। तो सात का घन कितना होगा, अगर सात के घन की बात करूं तो सात का घन हो जाएगा आपका तीन सौ तैंतालीस, ठीक है। सात का घन कितना होगा आपका, तीन सौ तैंतालीस, ठीक है। अब सात का वर्ग करेंगे तो सात का वर्ग कितना होता है आपका, उनचास, ठीक है। देखिए सात तीन सौ तैंतालीस में से आप घटाएंगे कितने, उनचास, तो कितने बचने चाहिए थे आपके यहाँ पर, दो सौ चौरानवे बचने चाहिए थे, ठीक है। कितने बचने चाहिए थे, दो सौ चौरानवे, ठीक है। तो लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, इसके अनुसार आंसर हो जाएगा आपका सी, क्योंकि यहाँ पर ऐसा नहीं है, ठीक है। बाकी सब में यही प्रक्रिया है, नौ का पहले घर घन हुआ है, ठीक है, उसके बाद नौ का वर्ग हुआ है और उन दोनों का आपस में घटा कर ये संख्या प्राप्त कर ली गई है, ठीक है। तो ये इस अनुसार ये क्वेश्चन हुआ है, ठीक है। तो आप इसको इस प्रकार के क्वेश्चन भी इसमें पूछे जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करूं तो यहाँ पर हम इसको देखते हैं। देखिए यहाँ पर ये किस प्रकार, देखिए यहाँ पर क्या हुआ है, केवल यहाँ पर उल्टा कर दिया, ठीक है। दो को इधर ले आए और एक को इधर ले आए, ठीक है। चार को इधर ले आए, तीन को इधर ले आए, ठीक है। तो यहाँ पर इसी प्रकार तीन को यहाँ पर, दो को यहाँ पर, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसके अनुसार क्या हो जाएगा आपका, डी हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसमें, डी हो जाएगा। उसी प्रकार अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगले क्वेश्चन में क्या किया है, पाँच माइनस दो यहाँ पर तीन बच रहा है, सत्ताईस माइनस तेईस यहाँ पर चार बच रहा है, उन्नीस माइनस सोलह करेंगे तो तीन बचेगा, इकतीस माइनस अट्ठाईस तीन बचेगा। देखिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर इसमें क्या है आपका, यहाँ पर केवल चार बच रहा है आपस में संख्या घटाने पर, बाकी संख्याओं में क्या बच रहा है सब में घटाने पर आपका तीन बच रहा है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, इसके अनुसार हो जाएगा आपका, इसमें आंसर आपका हो जाएगा सत्ताईस तेईस वाली संख्या गलत है, ठीक है। तो ये इसमें सब में अलग है, ठीक है। तो आंसर आपका यही होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन में देखते हैं। अगला क्वेश्चन में क्या करा है, देखिए यहाँ पर अगर हम देखते हैं उनतीस इकतीस सैंतालीस उनचास पाँच सात तेरह, देखिए इसमें अगर आप सैंतालीस उनचास क्या है इसे छोड़ दें तो बाकी संख्या क्या है आपकी अभाज्य संख्या है, ठीक है। सैंतालीस उनचास के अतिरिक्त जितनी भी अन्य संख्याएं हैं वो क्या है आपकी अभाज्य संख्या दी गई हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अभाज्य संख्याएं दी गई हैं, उस आधार पर यह क्वेश्चन किया गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ बत्तीस छः, एक सौ चौबीस सात, एक सौ पच्चीस आठ, एक सौ बारह तीन। देखिए ये किस आधार पर है, अगर यहाँ पर इसको देखते हैं तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर कुछ नहीं किया है, जैसे मैंने पहले बताया था आपको, इन्होंने क्या है तीन एक प्लस तीन प्लस दो कितना हो गया आपका छः हो गया, ठीक है। ऐसे ही एक प्लस दो प्लस चार यानी कि कितना हो जाएगा सात हो जाएगा। यहाँ पर भी ऐसे ही पाँच एक एक प्लस दो प्लस पाँच कितना हो गया आपका आठ हो गया। ऐसे ही यहाँ पर अगर हम देखते हैं एक प्लस दो प्लस दो चार, यहाँ पर चार होना चाहिए था, यहाँ पर कितना है आपका तीन है, ठीक है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा इसका डी हो जाएगा, क्योंकि ये सबसे अलग है, क्योंकि ये संख्या को जोड़कर ये संख्या प्राप्त करी गई है, इन संख्या को जोड़कर ये संख्या प्राप्त करी गई है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ये संख्या प्राप्त नहीं हो रही है, इसके अनुसार क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा डी इसमें हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, देखिए डी जी टू यहाँ पर जो दिए दिया हुआ है, देखिए अगर यहाँ पर आप देखते हैं डी का मान कितना होता है आपका फोर, देखिए इस क्वेश्चन को आप कोशिश करिए करने की, ठीक है, क्योंकि टाइम मेरा पूरा होने वाला है, ठीक है, तो मैं अगले क्लास के लिए वेट कर रहा हूँ, ठीक है, तो इसलिए आप इन दोनों क्वेश्चन, देखिए इस क्वेश्चन को मैं बता देता हूँ लास्ट वाले को, ठीक है, इसमें क्या है, देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन को भी आप स्वयं कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि मैं अगली क्लास के लिए वेट कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप इन क्वेश्चनों को दोनों को करिए, अगर इसके आंसर आपको नहीं आते हैं तो कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए, मैं आपको अगली क्लास में इनको करा दूंगा, ठीक है। तो आज का वर्गीकरण का टॉपिक हमारा यहीं पर समाप्त होता है, फिर मिलेंगे अगले टॉपिक के साथ, जब तक के लिए धन्यवाद। इसकी पी डी एफ मैं डिस्क्रिप्शन में नीचे डाल दूंगा, आप वहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं।